Principles of Animal Ecology lecture 152 और effects of noise pollution on human health. इससे पहले भी हमने देखा और डिस्कस भी किया कि जो है वो डिफरेंट जो है वो हेल्थ इश्यूज़ हो जाते हैं अगर नॉइज़ पोल्यूशन या मुस्तकिल किसी शोर के अंदर इंसान जो है वो रहे। इसमें जो है वो सबसे एक जो कॉमन और फौरी तौर के ऊपर या डायरेक्टली जो इफ़ेक्ट करता है नॉइज़ पोल्यूशन, वो है कि जो ब्लड लेवल है आपका, जो ब्लड प्रेशर है वो एलिवेट कर जाता है और अगर ज़्यादा देर तक जो है वो हम उसी शोर में रहें तो हमारा जो ब्लड प्रेशर है वो उसके साथ राइज़ कर जाएगा। जिस वक्त ब्लड प्रेशर राइज़ करेगा तो फिर उसमें बहुत सारी जो हार्ट डिजीज़ हैं, कार्डियक रिदम्स हैं, वो डिस्टर्ब होंगे। आपका जो है वो थ्रू आउट बॉडी की जो ऑक्सीजन की सप्लाई है वो जो है डिस्टर्ब हो सकती है। इसी तरह कॉन्टीन्यूसली किसी जो है या ज़्यादा देर तक या जो है वो दिन के ज़्यादा हिस्से तक जो है अगर हम किसी ऐसी जगह पर हों जहाँ पे मुस्तकिल एक जो है वो शोर की कैफियत है और इंसान के कान जो हैं वो एक ख़ास हद तक जो है वो साउंड वेव्स जो हैं बर्दाश्त कर सकते हैं, तो वो उससे ज़्यादा है और सारा दिन उसे वहाँ रहना है, उसे शायद जॉब की मजबूरी है, उसे किसी और काम के लिए वहाँ रहना है, तो जितना जो है वो ज़्यादा अरसा उसका एक्सपोजर इस तरह के जो है वो बै जगह पर होगा तो और साउंड वेव्स जो हैं वो उसकी समात से बढ़ के होंगी, उसकी ताकत से बढ़ के होंगी, तो वो भी जो है वो उसके आ, कानों को आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आ, उसकी जो एबिलिटी है सुनने की उसको जो है वो मुतासर करेगा और माइट बी कि वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपनी हेयरिंग एबिलिटी जो है वो उसको लूज़ कर दे। इसी तरह बहुत ज़्यादा शोर जो है वो जो है सोने के अंदर इंटरप्शन पैदा करता है। अगर हम बहुत थोड़ी सी और छोटी सी एग्जांपल ले लें कि घर में अगर बच्चे बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं तो भी नहीं सोया जाता, उनको हम जो है वो कमरे से बाहर निकाल देंगे, उन्हें हम कहेंगे जाके कहीं और जाके खेलो ताकि एक जो है वो पीसफुल सा माहौल बन जाए, तो फिर ही आप जो है वो सो सकेंगे। और जब आप पुरसकून नींद लेंगे तभी आपके पास जो है वो एक पुरसकून जिस्म होगा और सेहतमंद ज़हन होगा। दूसरी सूरत के अंदर जो है वो अगर आपकी नींद पूरी नहीं हुई शोर की वजह से, चाहे वो बाहर से आ रहा है, चाहे घर के अंदर है, चाहे कहीं करीबी जगह पर है, कहीं से भी किसी किस्म का भी आ रहा है, तो वो उसकी वजह से आपकी नींद कम होगी। नींद कम होगी तो फटीग होगी, आपको स्ट्रेस होगा, आप थके हुए होंगे, आपकी एनर्जी लेवल जो है वो नेक्स्ट डे के लिए, अगले दिन के लिए वो कम होगी। आपकी जो डेली एक्टिविटी हैं वो जो है वो आप उसमें इतनी अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं कर सकेंगे, अपना हंड्रेड परसेंट आउटपुट नहीं दे सकेंगे। तो ये जो नॉइज़ पोल्यूशन है ये हमारे जो स्लीपिंग साइकिल्स हैं उसको डिस्टर्ब करती है, हम इरिटेट हो जाते हैं, हम जो है वो अनकंफर्टेबल स्टेट में आ जाते हैं। और ख़ास तौर पे जो माइंड है वो इंतहाई अनकंफर्टेबल स्टेट में हो जाता है। जब ज़हन ही पुरसुकून नहीं है तो हम कोई भी काम जो है वो पुरसुकून तरीके से नहीं कर सकेंगे। हम ख़ुद भी चिड़चिड़े होंगे और ख़ुद भी जो है वो अपने ऊपर भी गुस्सा करेंगे और साथ वाले साथियों पे भी हो सकता है गुस्सा करें। लेकिन दर हकीकत पीछे जो है वो हमारा वो माहौल जो है जिसमें हम जो है वो अनरेस्ट हैं, जिसमें हम किसी भी वजह से जो है वो अनरेस्ट महसूस करते हैं, तो वो चीज़ें जो हैं वो हम अपने साथियों पे या अपने इर्द गिर्द के लोगों पे अपने बिहेवियर में थोड़ी सारी जो चेंज है वो लाकर जो है वो शो कर सकते हैं। तो सुकून ज़िंदगी के लिए इम्पॉर्टेंट है। ये जो आलूदगियाँ हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, चाहे वो आवाज़ की आलूदगी है, चाहे वो फ़िज़ा की आलूदगी है, चाहे वो आर्टिफिशियल लाइट्स की आलूदगी है, वो इंसान को जो है वो डिस्टर्ब करती जा रही है। और जैसे जैसे वो डिस्टर्ब कर रही है वैसे वैसे इंसान अपनी जो एक पुरसुकून ज़िंदगी है, पुरसुकून नींद है, उससे वो हाथ धोता जा रहा है। वो पुरसुकून नींद बहुत कम होती जा रही है और जितना ही पुरसुकून नींद कम होगी वो उतनी ही ज़्यादा जो है हमारे लिए एनर्जी लेवल हमारा जो है वो कम हो जाएगा। हमारी ज़िंदगियों पे उसका असर जो है, हमारी सेहत पे उसका ऊपर जो असर है वो डेफ़िनेटली वर्स होगा। हम अपनी ना सिर्फ सेहत खोएंगे बल्कि हमारे जो मिज़ाज हैं, जो हमारे अखलाक हैं, उनके ऊपर भी शदीद जो है वो आ, बुरा असर पड़ सकता है। और हम ऐसे लगेगा जैसे हम हर वक्त लड़ते झगड़ते रहते हैं और हम जो है वो ख़ुद भी बेज़ार हैं और दूसरों को भी बेज़ार कर रहे हैं। जब हम पुरसुकून नींद नहीं लेंगे शोर की वजह से जो इर्द गिर्द हमारे है, और तो हमारे जो है वो जो जो हार्ट डिजीज़ेज़ हैं उसका रिस्क बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, तो उतना ही हमारे हार्ट को काम करना पड़ेगा, उतना ही इसको पंप ज़ोर से करना पड़ेगा। हम उतने ही स्ट्रेस के अंदर आ जाते हैं, हम उतने ही नर्वस हो जाते हैं। कभी आपका जो है वो वास्ता किसी भी शख्स का कभी रिकॉर्डिंग के जो है वो माहौल से पड़ा हो, उस रिकॉर्डिंग स्टूडियो से पड़ा हो, तो यकीन जानिए कि जो हम तक आवाज़ पहुंचती है, जो मुख्तलिफ टीवी के लोग जब बात कर रहे होते हैं और आपके ना, नाज़रीन तक जो आवाज़ पहुंचती है, उसमें वो माहौल बिल्कुल पुरसुकून होता है। उसमें इतना पिन ड्रॉप साइलेंस होती कि एक सुई के गिरने की आवाज़ भी नहीं आती है। तभी एक आम इंसान की आवाज़ बहुत वाज़े, साफ़ और जो है भली महसूस होती है और वो नाज़रीन तक पहुंचती है, उसके कानों को भली लगती है। अगर इर्द गिर्द में शोर होगा, अगर इर्द गिर्द में जो है वो नॉइज़ पोल्यूशन होगी, कहीं पे कोई बात कर रहा है, किसी मशीन के चलने की आवाज़ होगी, इवन कि कोई बहुत हल्की सी भी आवाज़ होगी तो वो जो है वो आपके कान जो है उसको डिटेक्ट कर लेंगे। तो वहाँ बहुत पुरसुकून माहौल के अंदर जो है वो काम होगा तो ही जो है वो आप आवाज़ सुन सकेंगे। जब बहुत ज़्यादा शोर होता है तो आप एक दूसरे की आवाज़ सुन ही नहीं सकते हैं। तो जितनी जो आवाज़ें हैं जो हमारे इर्द गिर्द हैं वो हमें बेसुकूनी जो है वो दे रही हैं, वो हमें सुकून का कोई लम्हा जो है वो लेने नहीं देती हैं, चाहे हम घर के अंदर हैं चाहे हम घर से बाहर हैं। तो वो जो है हमारी हेल्थ को इफ़ेक्ट करती हैं। हमें पता ही नहीं चल रहा है कि हमारे इर्द गिर्द शोर बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। और ज़िंदगी के और भी बहुत से मामलात हैं जो इंसान जो इंसान के ऊपर हावी होते हैं। तो ये सब चीज़ें मिलकर जो है वो इंसानी ज़िंदगी को जो है वो उसको उसकी जो सेहत है उसको जो है वो इफ़ेक्ट कर रही होती हैं। इंसान जो है वो बहुत सारी बीमारियों से चाहते ना चाहते वो उसका शिकार जो है वो होता चला जा रहा होता है। तो वो उसका टेम्परामेंट जो है, उसका मिज़ाज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बदल रहा होता है। ख़ुद भी चिड़चिड़ा हो रहा होता है, ख़ुद भी बेज़ार हो रहा होता है, अपने साथ के लोगों को भी बेज़ार कर रहा होता है। तो बेसिकली वो जो उसका चिड़चिड़ापन है, वो जो उसका गुस्सा है, जो उसके जो है वो मुख्तलिफ़ चीज़ों ने उसके अंदर भर सा दिया है, तो वो जो है वो दूसरों के ऊपर भी कहीं निकाल रहा होता है।